सो, दोस्तों जिस तरह से अगर हम पुरानी टी शर्ट दोबारा पहन ले तो दोस्त बोलते हैं क्यों बाबा आदम के ज़माने की टी शर्ट पहन के आए? तो उसी बाबा आदम के ज़माने के टाइम पे हम एक रोम को यूज़ करते थे जिसका नाम था लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम। लाइनेज नहीं था उससे पहले साइनोजन मोड रोम उसे बोलते थे, बट लेटर ऑन वो लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम बन गई। तो अभी जो है लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम का android 12 वर्जन रिलीज हो चुका है एंड काफ़ी मक्खन जैसा चलता है। एंड क्या क्या फीचर्स हैं, हमने इसे अपने Mi 11X में इंस्टॉल किए, सारे फीचर्स आपके साथ डिस्कस करेंगे, क्या क्या चीज़ें वर्किंग है, क्या क्या नहीं है, सब चीज़ बताएंगे। तो वीडियो को आखिर तक देखते रहिए ताकि आपके सारे डाउट्स यहाँ पर क्लियर हो जाए। और अगर तुम चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने का, चैनल पे तुम अपने बाबा आदम के ज़माने का टी शर्ट फेंक के मारो या लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम फेंक के मारो, चैनल सब्सक्राइब हो जाना मांगता है, समझे क्या? नाउ इस फोन को कर रखा है हमने पावर ऑफ, पावर ऑन भी आप ही के साथ हम करेंगे। दिखाते हैं कि बूट एनिमेशन में कुछ चेंजेस हैं कि नहीं है। आपको पहले मी का लोगो मिल जाता है, उसके बाद यहाँ पर उसके अंदर मेम यूआई नहीं लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम मिलेगी जो अपने दिल को बहुत ज़्यादा ठंडक पहुंचाएगी। कितने लोग ये मानते हैं लाइक वाला बटन ठोक दीजिए। सो आपको वही बूट एनिमेशन मिल जाता है लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम का जो लोगो है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं लॉक स्क्रीन में भी आपको बड़ी बड़ी क्लॉक, जैसे हमने पहले बात की थी android 12 में देखने को मिलती है। सो काफ़ी दिखने में एस्थेटिक लगती है ये सारी चीज़ें। यहाँ पर लुक में आपको ऑलमोस्ट सेम ही लग रही होगी android 12 जैसे, क्योंकि android 12 पे ही बेस्ड है, AOSP से थोड़ी सी अलग होती है। आप नहीं जानते लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम या लीनिएज ऑपरेटिंग सिस्टम और AOSP में क्या फर्क है, उसके रिगार्डिंग एक ऑलरेडी डिटेल्ड वीडियो बनाई, आप उस वीडियो को यहाँ पर आई बटन में जाके देखिए, सारे doubts A to Z clear हो जाएंगे, क्योंकि थोड़ा बहुत डेफिनेटली दोनों में फर्क है। बेस जो है एंड्रॉइड पे है तो यहाँ पर आपको सारा लुक जो है एंड्रॉइड जैसे ही मिलेगा। सो android 12 में जैसा आपको बड़े बड़े डब्बे मिल जाते हैं रेलगाड़ी के, वही यहाँ पर मिल जाते हैं। ब्राइटनेस कम ज़्यादा कर सकते हैं। एंड यहाँ पर अगर हम बात करें वॉलपेपर एंड स्टाइल्स में, आपको यही दो ऑप्शन मिलते हैं। फिलहाल यहाँ पर मटीरियल यू का सपोर्ट नहीं है, मतलब आप वॉलपेपर के हिसाब से थीम वगैरह चेंज नहीं कर पाएंगे अभी फिलहाल। एंड ये अभी अर्ली बिल्ड है, सो मे बी आने वाले टाइम में डेफिनेटली मटीरियल यू का सपोर्ट आपको भी देखने को मिल जाएगा। बात करें यहाँ पर वॉल्यूम अप डाउन की, आपको वही मोटा मोटा जो है वॉल्यूम अप डाउन स्लाइडर मिल जाता है। पावर मेन्यू भी सेम आपको मोटापा जो है यहाँ पर वही वाला मिल जाता है। बात करते हैं सेटिंग्स में, सेटिंग्स में चलने के बाद वाईफाई बहुत अच्छे से वर्क कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं आ रही है, कॉलिंग वगैरह भी हो रही है। एंड इवन यहाँ पर आप देख सकते हैं जियो के नेटवर्क फुल पकड़ रहे हैं। उसी के साथ साथ कैरियर एग्रीगेशन का भी आपको सपोर्ट मिलता है जो कि अच्छे से वर्क कर रहा है जियो में मेरे साथ। इवन यहाँ पर कभी भी आपको ये ऐप को इंस्टॉल करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, जो लोकेशन android 12 में आया था कि प्रिसाइज लोकेशन देना चाहते हैं, अप्रॉक्स लोकेशन, मतलब आपके एरिया का लोकेशन जाएगा, एग्जैक्टली आपका लोकेशन नहीं जाएगा। सो अगर हम इसे करके करते हैं तो यहाँ पर आप जाके देख सकते हैं, यहाँ पर एक और चीज़ आपने नोटिस की होगी, एक ग्रीन कलर का कुछ एरो आया था वो छुप गया। सो ग्रीन कलर का एरो इसलिए आया था बेसिकली यहाँ पर अगर कोई परमिशंस वगैरह लेते हैं ऐप तो तब आपको ये आता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं लोकेशन का परमिशन ले रही है ऐप पे क्लिक करेंगे तो ये बताएगा बीइंग यूज्ड बाय स्पीड नेट। तो ये जो है हमारा बीच बीच में लोकेशन का यूज़ कर रहा है, तो दैट इज़ वाई यहाँ पर वो ग्रीन डॉट बना हुआ है। तो प्राइवेसी जो है आपकी यहाँ पर काफ़ी सेफ होगी android 12 के साथ, आपको ये डॉट नोटिफिकेशन डेफिनेटली देखने को मिलेगा हर रोम में। उसके बाद ब्लूटूथ भी यहाँ पर अच्छे से वर्क कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। आ जाते हैं डिस्प्ले में, तो डिस्प्ले में आपको यही सारे ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। एंड लकीली यहाँ पर हायर रिफ्रेश रेट वर्क कर रहा है, सिक्सटी टू नाइन्टी हर्ट्ज लिखा हुआ है। तो यहाँ पर चेक कर लेते हैं भैया ये 60 या 90 या 120 हर्ट्ज पे चल रहा है, क्योंकि हमारा फ़ोन यहाँ पर 120 हर्ट्ज तक सपोर्ट करता है। सो ये 120 हर्ट्ज पे चल रहा है। कलर्स में आपको नेचुरल बूस्टेड एडेप्टिव का ऑप्शन मिल जाता है। android 12 का मेजर प्राइवेसी का जो यहाँ पर फीचर रिलीज किया था वो भी आपको मिल जाता है। प्राइवेसी डैशबोर्ड में यहाँ पर आपको सारी चीजें बताएगा कि कैमरा किस ऐप ने यूज किया, लोकेशन किस किस ऐप ने यूज की, सेटिंग भैया हमारी कैमरा की परमिशन क्यों ले रहा है, तो गड़बड़ है दया। यहाँ पर ऐसे ही आप और सस्पिशियस ऐप्स को निकाल सकते हैं जो आपके कैमरा को, माइक को, इवन आपके लोकेशन को यूज कर रहे हैं बैकग्राउंड में। उसके बाद आप नीचे आ जाएंगे सिस्टम में, तो आपको कुछ यहाँ पर एडिशनल जो है आपको कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाएगा। जैसे स्टेटस बार में आपको कुछ यहाँ पर क्लॉक की पोजीशन कहाँ रखनी है, सेकंड्स का जो यहाँ पर टाइमिंग रहता है वो शो करना है, A M P M style hide करना है, बैटरी स्टाइल कैसा चाहिए। तो ये जो बेसिक आपको पिक्सल प्लस में देखने को मिलते हैं, कुछ वैसे फीचर्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। सो गाइस रोम यहाँ पर काफ़ी स्मूथ चल रही है, बट स्मूथ चलना ही हर चीज़ नहीं होती। अब यहाँ पर बात करते हैं क्या क्या चीज़ें वर्किंग है एंड क्या क्या आपको इस रोम में मिल जाता है। सबसे पहले यहाँ पर अगर हम बात करें तो आपको वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सो यहाँ पर आप full H D content Amazon Prime, Netflix वगैरह में आराम से देख पाएंगे। एंड अगर आप यूट्यूब में एच डी आर कंटेंट देखना चाहें तो वो भी आप फोर के रेजोल्यूशन तक एच डी आर देख पाएंगे बिना किसी दिक्कत के। नाउ अगर हम बात करें यहाँ पर परफॉर्मेंस की, तो बेंचमार्किंग स्कोर्स मैंने कुछ करके देखे, आपको यहाँ पर वो भी मैं शो कर देता हूँ। सबसे पहले बात करें एन टू टू बेंचमार्क की, तो यहाँ पर थोड़ा सा कम स्कोर निकल के आता है छह लाख पंद्रह हजार दो सौ अठारह का। बट ये डेफिनेटली मुझे बिल्कुल भी किसी एंगल से नहीं लगता है कि ये जो स्कोर्स है ये वैलिड होते हैं। ये मैंने ऑलरेडी पहले भी बोला है, क्योंकि ये जो रोम है काफ़ी अच्छे से मतलब चल रही है। मैंने गेमिंग करके भी देखी, मल्टीटास्किंग करके देखी, सभी में जो है ये काफ़ी अच्छे से वर्क करे, इवन लॉन्ग टाइम में करके देखा, कोई दिक्कत नहीं आई है। एंड इसी का जीता जागता उदाहरण आपके सामने यहाँ पर आपको थ्रॉटल टेस्ट में देखने को मिल जाएगा। काफ़ी अच्छा इसने जो है यहाँ पर 91% ऑफ इस मैक्सिमम परफॉर्मेंस तक थ्रॉटल किया है। सो यहाँ पर मैक्सिमम गया है two lakh thirty five thousand two twenty three average रहा है एंड मिनिमम 211 गया है। सो काफ़ी अच्छे से ये जो है हैंडल करता है इस रोम में। उसके बाद बात करें गीक बेंच स्कोर की, तो आपके सामने ये गीक बेंच के भी स्कोर हैं। एंड बात करें रीड राइट स्पीड की, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर रीड राइट स्पीड भी आपके सामने है।
एंड परफॉर्मेंस की बात कर रहे हैं यहाँ पर बीजीएमआई की बात ना करें तो यहाँ पर नाइंसाफी हो जाएगी। तो बीजीएमआई में आप स्मूथ एक्सट्रीम तक खेल सकते हैं, इवन एचडीआर तक एक्सट्रीम खेल सकते हैं, अल्ट्रा एचडी में अल्ट्रा तक खेल पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। बीजीएमआई हमने खेल के भी देखा, यहाँ पर काफ़ी अच्छा चल रहा है, बहुत ज़्यादा नहीं खेला लेकिन काफ़ी स्मूथ चल रहा है एंड हीटिंग का भी कोई इशू नहीं आ रहा है फिलहाल यहाँ पर। एंड इवन यहाँ पर ऐप ओपनिंग, ऐप क्लोज में कोई भी यहाँ पर लैग वगैरह मैंने बिल्कुल फेस नहीं किया है, काफ़ी स्मूथ चल रही है रोम, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। सो यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं आ रही है, आपको यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे ऐप्स खुलने के बावजूद भी यहाँ पर ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से हैंडल कर रहा है। बीजीएमआई भी अभी बैकग्राउंड में ऑलरेडी खुला हुआ है। सो इतने सारे ऐप्स खोल रखे हैं। सो मल्टीटास्किंग वगैरह आप करते हैं तो यहाँ पर जो है आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है। उसी के साथ साथ यहाँ पर बैटरी बैकअप भी इस रोम में अच्छा है। एंड कोई भी रोम का अगर बैटरी बैकअप देखना हो तो आपको कुछ दिन उसे इंस्टॉल करके रखना है, उसके बाद ही वो प्रॉपर यहाँ पर बैटरी बैकअप आपको देगा। सो अभी के टाइम पे बैटरी बैकअप यहाँ पर मुझे अच्छा मिल रहा है, कोई दिक्कत नहीं आ रही है, मतलब बहुत ज़्यादा भी अच्छा नहीं है एंड बहुत ख़राब भी नहीं है, मीडियम मीडियम मिल रहा है। सो अगर आप लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम के मज़े लेना चाहते हैं, आपको लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम पसंद है तो डेफिनेटली आप इस रोम को इंस्टॉल कर सकते हैं। एंड इंस्टॉलेशन के मेथड आपको यूट्यूब में बहुत सारी वीडियोस हैं वो मिल ही जाएंगी। So guys hope so video helpful रही होगी। वीडियो हेल्पफुल रही तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों से शेयर कीजिए। मिलते हैं ऐसी किसी न्यू इंटरेस्टिंग धांसू वीडियो के साथ। टिल देन जय हिंद, take care and stay fit.